जय हिंद साथियों, आप सभी को दोस्तों, आप सभी को मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड कुछ भी बताऊं उससे पहले मैं आप सभी को रिजल्ट डिक्लेरेशन का मैं ऑफिशियल नोटिस दिखाना चाहता हूं। ये आपका 3 मार्च 2023 का नोटिस है, आप ये देख सकते हैं। 3 मार्च 2023 का यहाँ पर नोटिस पे लिखा गया है, result of schedule 1 of 2023 may be declared on 3 March 2023 in one go, यानी 3 मार्च 2023 यानी आज के दिन आपका रिजल्ट आना तय है। आज नहीं आएगा तो कल भी आ सकता है या परसों भी आ सकता है, लेकिन आज का डेट कंफर्म है। आप यहाँ पे साइन देख सकते हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल का यहाँ पे साइन है। तो ये एक ऑफिशियल नोटिस आई थी। बात करते हैं, चलिए हम आगे बात करेंगे अब यहाँ पे कि जो आपकी जो रिजल्ट आएगी, जैसे आज रिजल्ट आएगी तो रिजल्ट आने के बाद आप लोगों को सबसे पहले क्या दिखेगा, लिस्ट दिखेगी। इस तरह का आपको लिस्ट जारी किया गया। आपको टोटल 7 लिस्ट आएंगी। पहला लिस्ट आएगा, दूसरा लिस्ट आएगा, तीसरा लिस्ट आएगा और इस तरह से लिस्ट वाइज आपका नाम आता रहेगा। और आपका नाम किस तरह से आएगा ये आप देख सकते हैं कि हर डिवीजन का है, एच ओ नेम है, एस ओ नेम है और बी ओ नेम है, जहां आपका बुलाया जाएगा आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो इस तरह से आपकी लिस्ट जारी कर दी जाएगी, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे नाम देख सकते हैं ऋषिता पाटिल, तो इस तरह से आपका नाम भी आएगा, आपका जो लिस्ट आएगा उसमें। तो एक लिस्ट अभी पहले लिस्ट 1 आएगा, फिर लिस्ट 2 आएगा, 3 आएगा, 4 आएगा, 5 6 7 लिस्ट तक आने की संभावनाएं हैं, तो 7 लिस्ट आएंगी। दोस्तों ये लिस्ट आने के बाद जब आपका नाम आ जाएगा तो आपको एक मोबाइल पे इस तरह का एक एसएमएस आएगा, DOP congratulates you for being provisionally selected for the post of GDS ABPM Dak Sevak of Nirmahal BO, यानी निर्वाहल बीओ जो है आपका, वहाँ के लिए आपको सेलेक्ट किया गया है, subject to submission of original. आप जब ओरिजिनल सबमिट करेंगे तब। तो इस तरह से आपको जो लिस्ट दे दी जाएगी, जिस जब आपका लिस्ट आएगा, जैसे रिजल्ट आने के बाद इस तरह की लिस्ट आपको डाली जाएगी। लिस्ट आने के बाद आपको इस तरह का मैसेज आएगा, आपके मोबाइल पे आ सकता है, आपके ईमेल पे भी आ सकता है मैसेज, आपके ईमेल पे भी मैसेज आ सकता है जो आपने ईमेल दिया होगा, या मोबाइल नंबर पे आपका मैसेज आएगा। मैसेज आने के बाद आपकी बात करते हैं हम लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं वहाँ पे, क्या-क्या ले जाने होते हैं। सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट होता है वो सारे हमारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जो आपके ओरिजिनल है टेंथ के साथ ही साथ आपका ओरिजिनल तो आपको लेके ही जाना है, साथ ही साथ 2 प्रिंट्स आपके सेल्फ अटेस्टेड यानी खुद का सिग्नेचर क्या हुआ ले जाना है। दूसरा बात, टेंथ का आपका सर्टिफिकेट ले जाना है और मार्कशीट दोनों ले जाने हैं। जो अगर आप बोर्ड से हैं, अगर आप सीबीएसई से हैं तो आपका एक ही में ही सर्टिफिकेट भी होता है और मार्कशीट भी होता है, ठीक है। तो यह रही आपकी दो चीज़ें जो आपको इमीडिएट जो साथ में लेके ही जानी है, ओरिजिनल लेके जानी है, नहीं टेंथ का सर्टिफिकेट, टेंथ का मार्कशीट ओरिजिनल ले जाना है, साथ ही साथ आपको 2 प्रिंट्स भी ले जाने हैं, वो भी कैसे, सेल्फ अटेस्टेड ले जाए। सेल्फ अटेस्टेड का अर्थ होता है कि उस पर आपका आपका सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है, सिग्नेचर होना चाहिए आपका। तो ये दो चीज़ें हो गई। तीसरा चीज़ जो आपका इंपॉर्टेंट है वो है आपका कास्ट सर्टिफिकेट। और आपने रिलैक्सेशन के लिए डाला हुआ है तो कास्ट सर्टिफिकेट आपको लगेगा, चाहे ओबीसी से है, एससी एसटी, तो इस तरह का आपको जो सर्टिफिकेट है वो आपको साथ में लेके जाना होगा।
चौथा पॉइंट पे बात करें पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट की। पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट अगर आप किसी तरह का विकलांगता का सर्टिफिकेट दिखाना चाहते हैं, अगर आप हैं और रिलैक्सेशन चाहते हैं तो आपको पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट ले जाना होगा। पांचवा बात करते हैं हम लोग डोमिसाइल सर्टिफिकेट। डोमिसाइल सर्टिफिकेट ले जाना जरूरी भी है, नहीं भी जरूरी है। अगर है तो बहुत बढ़िया, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे आपको ये ऑफिशियल जब रिजल्ट आएगा तो इस चीज़ को आपको डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट ले जाना है या नहीं। डोमिसाइल होता है कि आप किस राज्य के निवासी हैं, तो वहाँ के आप अस्थायी निवासी हैं, उसको डोमिसाइल सर्टिफिकेट कहा जाता है। अगर आपको डॉक्यूमेंट पर रिजल्ट जब जारी होगा तो उसमें आपको यह डाटा दी जाएगी कि आपको डोमिसाइल ले जाना है नहीं ले जाना है, तो इसके लिए आप ही आप लोग निश्चिंत रहें। बात करें, बहुत सी जगह भ्रमित किया जा रहा है आप लोग कंप्यूटर सर्टिफिकेट ले जाना है, लेकिन कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं ले जाना है। अगर है तो ले जाइए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम लोग को सिर्फ ओनली नॉलेज चाहिए, कंप्यूटर नॉलेज मांगा गया है, कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया है। बाकी रिजल्ट आएगा तो ये भी आपको क्लियर कर दिया जाएगा, लेकिन कंप्यूटर सर्टिफिकेट कोई मांग नहीं रहा है आपको, सिर्फ नॉलेज। आगे बात करें, आपको एक आधार कार्ड ले जाना है। आधार कार्ड तो मस्ट ही है, आपको ले जाना है। आधार कार्ड का प्रिंट भी ले जाएं और ओरिजिनल आधार कार्ड भी ले जाएं। पैन कार्ड ले जाना है, अभी नहीं ले जाना है, अगर आप चाहें तो अभी ले जाएं, क्योंकि आपका जब ज्वाइनिंग होगा उस टाइम पैन कार्ड का ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि जब आपका सैलरी अकाउंट बनता है तो आपका पैन कार्ड वहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो अभी है तो लेके जरूर जाएँ, नहीं है तो आप बनवा लें और लेके जाएँ साथ में। पासपोर्ट साइज फोटो, दो पासपोर्ट साइज आपके फ़ोटो लेके जाना होगा आपको, ये आप ध्यान रखेंगे, पासपोर्ट साइज फोटो आपको लेके जाना है। नौवा, एप्लीकेशन प्रिंट आउट। बहुत से लोग कन्फ्यूज हैं कि उनका एप्लीकेशन प्रिंट आउट नहीं निकल रहा है, निकल भी रहा है। तो दोस्तों कोई ज़रूरत नहीं है प्रिंट आउट ले जाने की। अगर आप ले जाएंगे तो जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहा है उसको सहूलियत हो जाएगी थोड़ी सी। बाकी उनका आपका डेटा तो उनके पास है ही। बाकी अगर आपके पास प्रिंट आउट है तो ज़रूर लेके जाएँ, कोशिश करें प्रिंट आउट निकालने की। आपने जब फॉर्म भरा होगा तो आपका प्रिंट आउट जो होगा वो प्रिंट आउट निकलवाने की कोशिश जरूर करें। साथ ही साथ जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप लोग जाएंगे तो मोबाइल विथ रजिस्टर्ड नंबर, आप जिस मोबाइल नंबर से आपने फॉर्म भरा होगा वो मोबाइल नंबर आपको वहाँ पे लेके जाना है, जो आपका रजिस्टर्ड नंबर वहाँ पे दिया हुआ है। ये सब चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट है तो याद रखिएगा। ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले जा सकते हैं आप लोग। आगे बात करें हम लोग थोड़ी सी सैलरी की। दोस्तों ये आप सैलरी देख सकते हैं, फरवरी 2021 का सैलरी है। डेजिग्नेशन है आपका ब्रांच पोस्ट मास्टर का। किसका? ब्रांच पोस्ट मास्टर का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे टीआर जो दिया गया है कंटिन्यूटी अलाउंस बारह हज़ार सात सौ चालीस है। डीए जो होता है डीआरएस अलाउंस इक्कीस सौ छियासठ है। ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस ढाई सौ रुपये है। टोटल आपका पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार एक सौ छप्पन रुपये बनते हैं, ठीक है। जिसमें से आपका कुछ डिडक्शन होता है फिफ्टी रुपीज़ और तीस रुपया कुछ और डिपार्टमेंटल यूनियंस के लिए डिडक्शन होता है। आपका जो टोटल बनता है वो बनता है पंद्रह हज़ार छिहत्तर रुपये के आसपास आपका यहाँ पे बी बी पी एम के लिए, ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए आपका यहाँ पे सैलरी बनता है दोस्तों। तो ये हमने बात किया आज जो टोटली आज हमारा जो डेट आने वाला है ये तीन मार्च को आज हमारा रिजल्ट आ सकता है, आज नहीं तो कल भी आ जाएगा। ये आप ऑफिशियल नोटिस देख सकते हैं। उसके बाद हमने बात किया लिस्ट की, लिस्ट आपका one two three four five six seven list आपका निकलते रहेगा, जिसमें आपका नाम आता रहेगा, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं। तीसरा हमने देखा कि आपको मैसेज आ जाएगा मोबाइल पे, ईमेल पे कि आपको कहाँ आना है, कहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। साथ ही साथ आप वेबसाइट पे भी देखेंगे इस चीज़ को, जहाँ पे लॉगिन करके आप देखेंगे कि कहाँ पे आपको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको क्या क्या चीज़ चाहिए मैंने सारा कुछ आपको यहाँ पे बता दिया है। आपको सैलरी स्लिप भी बताई गई है। बात करें परसेंटेज वालों की। बहुत से मेरे पिछले वीडियो जो बहुत से लोगों ने कमेंट किया है कि सर बहुत से लोग मुझे हंसी मजाक में वही उड़ा रहे हैं कि फिफ्टी परसेंट का नहीं होगा, सिक्सटी परसेंट का नहीं होगा, सेवेंटी परसेंट का नहीं होगा। ऐसा कोई बात नहीं है, उसका मैं कारण आप सभी को बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले आप लोग कारण समझिए इस चीज़ का। दोस्तों जो 80% और 90% वाले लोग होते हैं, मोस्टली मैं आपको बता दूं जो बोर्ड एग्जाम होता है हमारा, हर स्टेट में एक बोर्ड एग्जाम होता है, ठीक है, टेंथ का बोर्ड होता है, ठीक है। टेंथ बोर्ड में क्या होता है, मैक्सिमम जो मार्क्स उठते हैं स्टूडेंट के, जो टॉपर के होते हैं मार्क्स, वो 80%, 90% ये टॉपर के ही मार्क्स होते हैं। अब आप ये चीज़ देखेंगे कि कोई भी जो टॉपर है जिसका 80% मार्क्स है, वो कभी भी कभी भी इन एग्जाम्स में अपीयर नहीं होता है, इन एग्जाम्स के लिए फॉर्म ही नहीं भरता है, वो कभी भी जीडी वगैरह में नहीं जाएगा, वो या तो सीजीएल, सीएचएसएल या बैंकिंग वगैरह एग्जाम की तैयारी करते हैं। तो आप 80% 90% लोगों को तो छांट ही दें, ये परसेंटेज वाले लोगों को तो ऐसे ही छांट दें, क्योंकि हाईएस्ट नंबर ही बोर्ड वगैरह में, चाहे बिहार बोर्ड देख लें, हरियाणा कोई सा भी बोर्ड देख लें, जो सरकारी बोर्ड है, वहाँ एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट ज़्यादा जाता ही नहीं है जो टॉपर्स के मार्क्स होते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि लो बच्चे के कितना कम मार्क्स होगा। इसलिए मेरा ये अनुमान था कि जो सेवेंटी परसेंट और फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट का मैं बोला था, मेन आपके यही लोग हैं जो उनका सिलेक्शन होगा, फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट और सेवेंटी परसेंट यही लोग हैं जिन्होंने जो जेन्युइन कैंडिडेट्स हैं, जो एक्चुअल में हैं, जो उनका सिलेक्शन होने वाला है। क्योंकि आपकी जो सीट्स हैं वो चालीस हज़ार प्लस सीट्स हैं आपकी, ये बात आप लोग ध्यान रखें, चालीस हज़ार प्लस सीट्स है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है, आप लोग का आज रिजल्ट आ जाएगा, आज नहीं तो कल भी आ जाएगा दोस्तों। आप चैनल पर बने रहें, जब भी रिजल्ट आएगा आपको तुरंत डिटेल में दे दी जाएगी। आपको सारी जितनी भी मेरी यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड सी जानकारी मैंने आपको सारी चीज़ें दे दी, सैलरी से रिलेटेड सारी जानकारी दी है। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप सभी जितने भी लोग हैं सारे सब्सक्राइब करें ताकि जब भी रिजल्ट आए आपको तुरंत डेटा आपको मिल जाए, तुरंत रिजल्ट डेटा मिल जाए। जब जब लिस्ट आएंगी तो लिस्ट की सूची मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।